हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पूंजी लाभ कर क्या होता है, जिसको इंग्लिश में Capital Gains Tax बोलते हैं। देखिए, कोई भी वित्तीय परिसंपत्ति, जो आपकी संपत्तियां हैं, बेसिकली वही बोल रहा है, कोई भी वित्तीय परिसंपत्ति, असेट्स या फिर प्रतिभूति मतलब सिक्योरिटीज़, इनमें क्या क्या हो गया, जैसे आपका भूमि हो गया, आपके पास प्लॉट है यानी कि लैंड है, भवन हो गया, घर है आपका, बिल्डिंग्स हैं आपके पास, अंश यानी कि शेयर्स आपने खरीद के रखे हैं आपके पास हैं, डिबेंचर्स यानी ऋण पत्र आपने खरीद रखे हैं, या कोई और भी संपत्ति जब अपनी क्रय लागत या निर्माण लागत से अधिक पर बिकती है तो इस पर होने वाले लाभ को पूंजी लाभ कहा जाता है। तो क्रय लागत मान लीजिए पचास लाख, पचास लाख की खरीदी थी लैंड, उसको बेच आप साठ लाख में हैं, तो आपको दस लाख का फायदा हो रहा है ना, इसी पर पूंजी लाभ कर लगेगा। इस लाभ पर लगने वाले कर को ही क्या बोलते हैं, पूंजी लाभ कर यानी Capital Gains Tax बोला जाता है। अब हम आगे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लेते हैं कि ये जो पूंजी लाभ कर होता है ये दो प्रकार का होता है, ठीक है, जिसमें से सबसे पहले वाले को बोलते हैं अल्पकालीन पूंजी लाभ कर यानी शॉर्ट टर्म कैपिटल टैक्स, और दूसरा प्रकार है इसका दीर्घकालीन पूंजी लाभ कर, लॉन्ग टर्म कैपिटल टैक्स, ठीक है। ये दो प्रकार इसके होते हैं, इन पर हम अगली वीडियो में चर्चा करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं हम टर्म्स को समझाते हैं, एक कोई बेसिक जो छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है उसको समझाने का प्रयास करते हैं। तो अगली वीडियो में हम इस पर बात करेंगे।